नमस्कार, आप देख रहे हैं the true hunt for the people by the people.
आपको याद होगा कि TRUE HUNT आपके लिए खबर लेकर के आया था कि Mumbai Police ने अलर्ट घोषित किया था हाल ही में उसकी traffic police हेल्पलाइन पर रिसीव हुए सीरीज ऑफ थ्रेट मैसेजेस के चलते, जो कि पिछले महीने एक पाकिस्तानी नंबर से आए थे और जिसमें 26/11 जैसे अटैक का थ्रेट दिया गया था। जी हाँ, अब इस मामले में एक बड़ा खुलासा सामने आ रहा है। मुंबई की सिटी क्राइम ब्रांच को संदेह है कि कतार की कैपिटल दोहा में रहने वाला एक व्यक्ति जिसका नाम है अनीस अंसारी और जो वहां पर एक ड्राइवर का काम करता है और जो रहने वाला इनामपुर गांव उत्तर प्रदेश बिजनौर डिस्ट्रिक्ट से है, उसने यह थ्रेट मैसेजेस Mumbai traffic police को व्हाट्सएप के द्वारा भेजे हो सकते हैं। बताया जा रहा है कि ये एक हैबिचुअल ऑफेंडर है। इसने पहले भी दो बार इस तरह के सिमिलर मैसेजेस पास्ट में भेजे हैं। ये 2018 में बिजनौर पुलिस द्वारा अरेस्ट भी किया गया था बॉम्ब हॉक्स भेजने के चलते। दूसरी बार उसने थ्रेटन किया था terror attack in Karnataka high court. जी हाँ, ये महाशय यूपी में अरेस्ट किए गए थे और साथ ही कर्नाटका पुलिस द्वारा ये वांटेड हैं। Mumbai Police का ये शक इसलिए भी पक्का हो रहा है क्योंकि इन मैसेजेस में दिए गए सात लोगों का जो नाम सामने आया है सभी को अनीस अंसारी जानता है और वो ये सस्पेक्ट कर रहे हैं कि अंसारी का इन लोगों के खिलाफ कोई मनमुटाव था, जिसके चलते अपने गांव के रहने वाले इन सात व्यक्तियों का नाम उसने थ्रेट मैसेजेस में लिया उनके साथ अपना हिसाब किताब सेटल करने के लिए। जी हाँ, खबरों से ये पता चला है कि सिटी पुलिस को यह शक है कि ये सस्पेक्ट जो कि विदेश में बैठा हुआ है उसने पाकिस्तानी इंटरनेट प्रोटोकॉल यानी कि आईपी एड्रेस का इस्तेमाल किया हो सकता है थ्रेट्स भेजने के लिए। पिछले महीने एक international service provider of VPN ने कंफर्म किया था इंडियन गवर्नमेंट को और Mumbai Police को कि ये जो थ्रेट्स हैं वो पाकिस्तान से भेजे गए हैं थ्रू प्रॉक्सी सर्वर्स। इसके चलते जी हाँ, ये जो मैसेजेस पिछले महीने Mumbai Police को आए थे उसमें ऐसा इशारा किया गया था कि कुछ और लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और उन सात लोगों से बातचीत के चलते अनीस अंसारी की तरफ उंगली उठ रही है और उसकी इन्वॉल्वमेंट का संदेह बढ़ता जा रहा है। इसके चलते आईपीसी की धारा 506 उपधारा 2 के अंतर्गत क्रिमिनल इंटिमिडेशन का केस रजिस्टर कर लिया गया है वर्ली पुलिस द्वारा और क्राइम ब्रांच में इन्वेस्टिगेशन जारी है। ये थी द TRUE HUNT चैनल की रिपोर्ट। ऐसी ही खबरें देखने के लिए देखते रहिए द TRUE HUNT।